इस इंटरप्लेनेटरी एडवेंचर पर अंशु और डॉक्टर विज्ञान से जुड़े क्योंकि वे अंशु की journey to Mars, the search for life में मंगल ग्रह पर जीवन के रहस्यों को उजागर करते हैं। आकाश गंभीर था, तारों की रोशनी टिमटिमा रही थी। बारह वर्षीय अंशु अपने कमरे की खिड़की से आकाश को निहार रहा था। उसके बगल में एक अजीब सा सूटकेस रखा हुआ था। यह कोई साधारण सूटकेस नहीं था, बल्कि एक अंतरिक्ष यान था। आज का दिन खास था। अंशु अंतरिक्ष यात्रा पर जा रहा था, वो भी मंगल ग्रह पर। डॉक्टर विज्ञान इस मिशन के लिए अंशु को साथ ले जाना चाहते थे, क्योंकि उनका मानना था कि अंतरिक्ष यात्रा का अनुभव अंशु के भविष्य के लिए महत्वपूर्ण होगा। थोड़ी देर में डॉक्टर विज्ञान कमरे में आए और मुस्कुराते हुए बोले, तैयार हो अंशु, मंगल ग्रह का सफर शुरू करने का वक्त हो गया है। अंशु ने उत्साह से सूटकेस खोला। अंदर एक छोटा सा स्पेससूट था। उसे पहनकर वह अपने पिता के साथ बाहर आया। वहां एक छोटा रॉकेट खड़ा था। अंशु सीढ़ियां चढ़कर रॉकेट में घुसा और अपने पिता के बगल वाली सीट पर बैठ गया। रॉकेट धीरे धीरे हवा में उठा। अंशु खिड़की से बाहर देख रहा था। पृथ्वी धीरे धीरे छोटी होती जा रही थी। कुछ ही देर में वे अंतरिक्ष में थे। अंशु ने चारों ओर देखा। तारे अब पहले से कहीं ज्यादा चमकीले दिख रहे थे। कुछ दिनों के बाद वे मंगल ग्रह पर पहुंच गए। ये पृथ्वी से काफी अलग था। हर तरफ लाल मिट्टी ही दिखाई दे रही थी। आकाश गुलाबी था और सूरज छोटा सा गोल लग रहा था। अंशु और उसके पिता ने मंगल ग्रह की सतह का पता लगाया। उन्होंने वहां चट्टानें इकट्ठी की और तस्वीरें ली। एक दिन उन्हें एक गुफा मिली। गुफा के अंदर जाने पर उन्होंने पाया कि वहां हरे रंग के छोटे छोटे पौधे उगे हुए थे। यह आश्चर्यजनक था। मंगल ग्रह पर जीवन का कोई संकेत नहीं मिलने वाला था, लेकिन ये पौधे थे। अंशु और डॉक्टर विज्ञान ने पौधों को ध्यान से देखा। वे ये जानने के लिए उत्सुक थे कि ये पौधे कैसे यहाँ उगए। उन्होंने कुछ पौधों को लेकर वापस पृथ्वी आने का फैसला किया। पृथ्वी पर वापस आकर उन्होंने पौधों का अध्ययन किया। कई महीनों की मेहनत के बाद वैज्ञानिकों ने पाया कि ये पौधे किसी उल्कापिंड के जरिए पृथ्वी से मंगल ग्रह पर पहुंचे थे। ये पौधे मंगल ग्रह की कठिन परिस्थितियों में भी जीवित रह सकते थे। अंशु की मंगल ग्रह यात्रा एक रोमांचकारी अनुभव थी। उसने न सिर्फ अंतरिक्ष की सैर की, बल्कि मंगल ग्रह पर जीवन के संकेत भी खोजे। यह एक ऐसी यात्रा थी जिसे वह कभी नहीं भूल पाएगा।